आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं doctor Priyanka Singh, assistant professor, department of chemistry, government Digvijay PG autonomous college, Rajnandgaon, Chhattisgarh से। आज हम देखेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ Colloids. तो जो कोलॉइडल सिस्टम है उसकी प्रॉपर्टीज़ को चार प्रकार की प्रॉपर्टीज़ में बांटा गया है। जनरल प्रॉपर्टीज़, जिसके अंतर्गत हम फिजिकल और कॉलिगेटिव यानी भौतिक और अणुसंख्य प्रॉपर्टीज़ देखेंगे। इसके अलावा ऑप्टिकल प्रकाशीय प्रॉपर्टीज़, काइनेटिक गतिज प्रॉपर्टीज़ और इलेक्ट्रिकल विद्युतीय प्रॉपर्टीज़ भी आते हैं। तो एक के बाद एक सभी को देखना है। तो सबसे पहले है जनरल प्रॉपर्टीज़। उसमें सबसे पहला हम देखेंगे हीट्रोजेनस नेचर। कोलॉइडल पार्टिकल्स या कोलॉइडल सिस्टम जो हैं विषमांगी प्रकृति के होते हैं। They are heterogeneous in nature. It contains two phases, disperse phase and dispersion medium. पहले भी हम देख चुके हैं कि जो कोलॉइडल सिस्टम है उसमें एक परिक्षिप्त अवस्था और एक परिक्षेपण माध्यम होते हैं, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम, यानी दो फेजेस तो यहाँ होंगे ही, इसलिए इसे कह सकते हैं कि हीट्रोजेनस या विषमांगी प्रकृति के होते हैं कोलॉइडल सिस्टम्स। उसके बाद सेकंड प्रॉपर्टी है साइज़। ये भी हम पहले देख चुके हैं कि कोलॉइडल पार्टिकल्स का साइज़ 10 टू 1000 एंगस्ट्रॉन्ग या 1 टू 100 नैनोमीटर के बीच में रेंज करता है। ये these particles are larger than atoms but smaller than suspension. Atom से तो बड़े होंगे, इनका ये साइज़ एटम से बड़ा होता है कोलॉइडल पार्टिकल्स का, लेकिन जो सस्पेंशन है उससे छोटे साइज़ के पार्टिकल्स होते हैं। They are invisible through a microscope. Microscope या सूक्ष्मदर्शी से देखने पर ये दिखाई नहीं देंगे। इसके बाद आता है डिफ्यूजन, विसरण। As a result of Brownian motion, particles pass or diffuse from a region of higher concentration to one with lower concentration. Brownian motion यानी आगे चल के हम देखेंगे काइनेटिक प्रॉपर्टीज़ में ब्राउनियन मोशन क्या होता है कोलॉइडल पार्टिकल्स के लिए। जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे से टकराते हैं, टकराने की वजह से उनकी दिशा चेंज होती है, तो वो जिग-जैग मोशन करते हैं, कोई फिक्स दिशा में मोशन नहीं करते हैं, उनकी दिशा बार-बार परिवर्तित होती है टक्कर के फलस्वरूप, जिसे ब्राउनियन मोशन कहते हैं। तो जब ब्राउनियन मोशन पार्टिकल शो करते हैं तो उस दौरान वो अधिक कंसंट्रेशन, अधिक सांद्रण वाले रीजन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर मूव करते हैं।
Rate of diffusion express करने के लिए फिक का फर्स्ट लॉ यूज़ होता है, जो कि है D M by D T is equal to minus D A D C by D X. यहाँ पे डी एम जो है is the mass of substance diffusing in time D T across an area A under the influence of a concentration gradient dc by dx. D is the diffusion constant. तो ये जो इक्वेशन है इसमें dm जो है वो सब्सटेंस का मास है जो डिफ्यूज़ हो रहा है, टाइम है dt, A area है, d diffusion constant है, dc by dx जो है वो है concentration gradient. The minus sign denotes that diffusion takes place in the direction of decreasing concentration. यहाँ पर जो फॉर्मूला है उसमें माइनस साइन है, minus D A D C by D X. Minus sign का मतलब ये है कि जो भी मोशन हो रहा है पार्टिकल्स का वो कहाँ से कहाँ हो रहा है, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर हो रहा है, यानी जहाँ कंसंट्रेशन घट रहा है उस ओर ये मोशन है उसको शो करने के लिए नेगेटिव साइन का यूज़ किया गया है। सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन का मतलब है जैसे आप कोलॉइडल सॉल्यूशन को थोड़े समय के लिए छोड़ देंगे एज it is, उसमें आप कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, कोई डिस्टर्बेंस नहीं करेंगे उसके साथ, तो धीरे-धीरे वो जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो सतह पे जो कंटेनर है उसके बॉटम में सेटल हो जाएँगे। At small particle size less than 0.5 micrometer, Brownian motion is significant and tend to prevent sedimentation due to gravity and promote mixing instead. जैसे पार्टिकल का साइज अगर छोटा है, 0.5 माइक्रोमीटर से भी छोटे पार्टिकल्स हैं, तो उनमें ब्राउनियन मोशन काफ़ी मात्रा में देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से सेडिमेंटेशन नहीं होगा। सेडिमेंटेशन मतलब उसे छोड़ देने पर उसके पार्टिकल्स नीचे सतह जो कंटेनर है, कंटेनर के बॉटम में सेटल नहीं होंगे। We use an ultra centrifuge which provides stronger force so, so promote sedimentation in a measurable manner. तो सेडिमेंटेशन अगर आपको करना है, क्योंकि ब्राउनियन मोशन है पार्टिकल्स में, तो सेडिमेंटेशन नहीं शो करते हैं। आपको सेडिमेंटेशन यदि करना है कोलॉइडल सिस्टम का, तो आपको अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज को यूज़ करना होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है परासरण दाब, osmotic pressure. Particles of colloidal suspension diffuse slowly from membranes. तो मेम्ब्रेन के थ्रू कोलॉइडल सस्पेंशंस का मोशन या मूवमेंट बहुत ही स्लो, धीरे-धीरे होता है, but they can't diffuse from semi permeable membrane. Membrane से तो हो भी जाता है धीरे-धीरे, लेकिन सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की यदि बात करते हैं तो कोलॉइडल पार्टिकल्स का मूवमेंट नहीं हो पाता है।
कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, अणुसंख्य गुणधर्म। Colloidal solutions also exhibit colligative properties like true solutions. तो जो ट्रू सॉल्यूशंस हैं उन्हीं के समान कोलॉइडल सॉल्यूशंस भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज अणुसंख्य गुणधर्म शो करते हैं। Colloidal solutions contain very small number of particles as compared to normal solutions. Colligative properties या अणुसंख्य गुणधर्म किसे कहते हैं? वे प्रॉपर्टीज़ जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करते हैं। किसी सोल्यूशन में नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करने वाली प्रॉपर्टीज़ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे depression in freezing point, elevation in boiling point, osmotic pressure, परासरण दाब। कोलॉइडल सोल्यूशन में जो पार्टिकल की संख्या होती है नॉर्मल पार्टिकल्स की तुलना में कम होती है। Therefore, their osmotic pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point, etc. is very low. उनमें पार्टिकल्स की संख्या कम होती है, इसलिए उनका जो परासरण दाब है, osmotic pressure, elevation in boiling point, क्वथनांक में उन्नयन, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, ये सारी वैल्यूज़ बहुत ही कम होती हैं। नेक्स्ट है प्रॉपर्टी विस्कोसिटी, श्यानता। The resistance to flow of a system under an applied pressure. यदि कोई सिस्टम फ्लो कर रहा है, कोई लिक्विड फ्लो कर रहा है और उसके फ्लो में, उसके बहाव में कोई रेजिस्टेंस, कोई अवरोध आता है किसी प्रेशर के वजह से, तो ये विस्कोसिटी कहलाता है, श्यानता। Viscosity of colloid allows calculation of molecular weight. आप श्यानता के आधार पर कोलॉइडल सोल्यूशन का मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हैं। Provide useful information about the shape of colloidal particles. Colloidal particles का शेप किस प्रकार का है, आकार कैसा है, उसके बारे में भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं श्यानता के आधार पे। Spherocolloidal dispersions are of relatively low viscosity. तो जो कोलॉइडल डिस्पर्जन जिनमें पार्टिकल्स का शेप स्फेरिकल होता है, उनकी विस्कोसिटी कम होती है। On the other hand, linear colloidal dispersions are of higher viscosity. लेकिन जो कोलॉइडल सोल्यूशन है और यदि उनमें पार्टिकल लीनियर शेप के होते हैं, रेखीय आकार के होते हैं, तो उनकी श्यानता विस्कोसिटी अधिक होगी। If linear colloidal particles coil up into spheres, viscosity of the system falls due to changing the shape. यदि रेखीय लीनियर आकार के जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो स्फेरिकल या गोलाकार आकार ले लेते हैं तो उनकी विस्कोसिटी बदल जाएगी, विस्कोसिटी घट जाएगी, क्योंकि यहाँ पर शेप चेंज देखने को मिलता है।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी है ऑप्टिकल या प्रकाशीय गुण। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे Tyndall solution, Tyndall effect. Tyndall effect. True solutions do not scatter light and appear clear, but colloidal dispersions contain opaque particles that do scatter light and thus appear turbid. तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं दो सॉल्यूशंस लिए गए हैं। पहला सोल्यूशन है ट्रू सोल्यूशन, दूसरा है कोलॉइडल सोल्यूशन। जब आप एक बीम ऑफ लाइट, प्रकाश पुंज को पास करते हैं ट्रू सोल्यूशन से, तो ट्रू सोल्यूशन में जो पार्टिकल्स उनका साइज़ बहुत ही छोटा होता है, जो कि लाइट को स्कैटर नहीं कर पाते हैं, इसलिए ट्रू सोल्यूशन एकदम क्लियर दिखाई देता है। जबकि कोलॉइडल सोल्यूशन में पार्टिकल का साइज़ बड़ा होता है और वो लाइट को आ, आ, आसानी से स्कैटर कर सकते हैं, और स्कैटरिंग की वजह से जो कोलॉइडल सोल्यूशन है टर्बिड, धुंधला दिखाई देता है। When a beam of light passes through a colloidal sol, scattered light causes the sol to appear turbid. ये हम देख चुके हैं कि जैसे ही लाइट पास होता है कोलॉइडल सोल्यूशन से, कोलॉइडल पार्टिकल्स लाइट को स्कैटर करते हैं, जिसकी वजह से कोलॉइडल सोल्यूशन कैसा दिखेगा, धुंधला, turbid. It can be used to estimate particle size, particle shape, particle interactions. तो टिंडल इफेक्ट का यूज़ किया जा सकता है पार्टिकल के साइज, आकार और उनके बीच में होने वाले अन्योन्य क्रियाएं, इंटरेक्शंस की जानकारी प्राप्त। अगली प्रॉपर्टी है कलर, रंग। Colloidal particles can scatter light radiations. हम देख चुके हैं कि जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं लाइट रेडिएशंस को स्कैटर कर सकते हैं। If the wavelength of scattered light radiations is in the range of visible radiations, then the colloidal solutions appear colorful. यदि स्कैटर्ड लाइट रेडिएशन का तरंगदैर्ध्य वेवलेंथ विजिबल रेडिएशंस के रेंज में होता है तो जो कोलॉइडल सॉल्यूशंस हैं वो रंगीन, कलरफुल दिखाई देंगे। The intensity of colour depends on the size of particles. तो जो रंग की तीव्रता होगी, कलर की इंटेंसिटी, वो पार्टिकल्स के आकार पर निर्भर करती है। For example, colloidal solutions of silver appear as orange yellow, orange red, purple और dark purple depending on the size of particles. यहाँ एक एग्जाम्पल दिया गया है कि सिल्वर के कोलॉइडल सॉल्यूशंस, यदि अलग-अलग आकार के कोलॉइडल सॉल्यूशंस लिए जाते हैं सिल्वर के, तो उसका रंग orange yellow, orange red, purple या डार्क पर्पल दिखाई दे सकता है आकार के आधार पे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है काइनेटिक या गतिज प्रॉपर्टीज़।
सबसे पहले इसमें आता है Brownian motion. Colloidal particles are subjected to random collision with molecules of the dispersion medium solvent, so each particle moves in irregular and complicated zigzag pathways. तो डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो डिस्पर्शन मीडियम परिक्षेपण माध्यम के जो पार्टिकल्स हैं या खुद आपस में ही डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स एक दूसरे से टकराते रहते हैं और इसकी वजह से जब भी उनके बीच में टक्कर होता है तो उनका दिशा, मूवमेंट की जो दिशा है, डायरेक्शन, वो चेंज हो जाती है। इसलिए स्ट्रेट डायरेक्शन में ट्रैवल नहीं करते हैं जो पार्टिकल्स हैं कोलॉइडल सोल्यूशन के, वे जिगजैग पैटर्न में या इरेगुलर पैटर्न में मूवमेंट शो करते हैं। इसी को ब्राउनियन मोशन कहा जाता है। The zigzag movement of particles in a colloidal solution is known as Brownian motion. First observed by Robert Brown 1827 with pollen grain suspended in water. तो सबसे पहले जो ब्राउनियन मोशन है, क्योंकि नाम ही ब्राउनियन मोशन है, तो ये जो नाम है ये उस वैज्ञानिक के नाम के आधार पर दिया गया था, रॉबर्ट ब्राउन, जिन्होंने सबसे पहले ब्राउनियन मोशन की स्टडी किया था। और इन्होंने ब्राउनियन मोशन किस चीज़ में स्टडी किया था? पानी में पॉलन ग्रेन, परागकण, सस्पेंडेड पॉलन ग्रेन्स के मूवमेंट के बेस पे इन्होंने स्टडी किया था ब्राउनियन मोशन का। Velocity of particles increases with decreasing particle size and viscosity. जैसे जैसे आप पार्टिकल के साइज को और विस्कोसिटी को डिक्रीज करते जाएंगे, वैसे वैसे पार्टिकल्स की वेलोसिटी या उनका स्पीड इंक्रीज होता जाएगा। Increase in the viscosity of dispersion medium decreases and then stops the Brownian motion. लेकिन जब डिस्पर्शन मीडियम, परिक्षेपण माध्यम की विस्कोसिटी आप इंक्रीज करेंगे तो ये जो ब्राउनियन मोशन है धीरे-धीरे कम होता जाएगा और, और ज़्यादा मात्रा में विस्कोसिटी बढ़ाने पर ये ब्राउनियन मोशन ख़त्म भी हो सकता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, इलेक्ट्रिकल, विद्युतीय गुण। Electrical charge on colloids. Colloidal solutions are neutral but colloidal particles are always charged. तो जो कोलॉइडल सॉल्यूशंस हैं वो उदासीन होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, लेकिन कोलॉइडल पार्टिकल्स कैसे होंगे? हमेशा चार्ज्ड होंगे, पॉजिटिवली या negatively. Colloidal particles contain similar charge in a sol, therefore they get repelled from each other.
तो किसी कोलोइडल सोल्यूशन में जो कोलोइडल पार्टिकल्स होते हैं उनके पास समान आवेश होता है, सेम चार्ज होता है, इसलिए एक दूसरे से प्रतिकर्षण, रिपल्शन दर्शाते हैं colloidal particles. Electrical charge of colloidal particles and their Brownian motion are responsible for the stability of colloidal solutions. Colloidal particles पर मौजूद जो चार्ज होता है, इलेक्ट्रिकल चार्ज, और उनका जो ब्राउनियन मोशन है, उसी की वजह से कोलॉइडल सॉल्यूशन स्टेबल होते हैं, स्थायी होते हैं। Colloidal particles of arsenic sulphide are negatively charge. जैसे A S two S three के कोलॉइडल पार्टिकल्स कैसे होंगे? निगेटिवली चार्ज्ड होते हैं। Colloidal particles of F E O H thrice are positively charged, जबकि फेरिक हाइड्रोक्साइड के कोलॉइडल पार्टिकल कैसे होंगे? पॉजिटिवली चार्ज्ड होंगे। ये एग्जाम्पल्स बताए गए हैं। फिर है electrical double layer theory. Development of a net charge at a particle surface affects the distribution of ions in the surrounding interfacial region. तो क्योंकि जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो चार्ज्ड होते हैं, उनके सरफेस पे चार्ज मौजूद होता है, तो उन चार्ज सरफेस होने की वजह से उनके आसपास जो आयंस होते हैं उनके डिस्ट्रीब्यूशन, उनके अरेंजमेंट को भी अफेक्ट करता है इंटरफेशियल रीजन, यानी जहाँ दो फेजेस मौजूद होंगे, आपका डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम, परिक्षेपण अवस्था और परिश और परिक्षिप्त अवस्था और परिक्षेपण माध्यम, जो दो फेजेस मौजूद होंगे वहाँ पर चार्ज के डिस्ट्रीब्यूशन को अफेक्ट करता है क्या? कोलॉइडल पार्टिकल का चार्ज होना। डायग्राम के थ्रू आगे समझेंगे। Concentration of counter ions increases at the surface. यदि सरफेस कोलॉइडल पार्टिकल का निगेटिवली चार्ज है तो उसके काउंटर आयन होंगे पॉजिटिव, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स, तो उसके सरफेस के आसपास पॉजिटिव पार्टिकल्स का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। यदि कोलॉइडल पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज होंगे तो उनके काउंटर आयन निगेटिव पार्टिकल्स का कंसंट्रेशन पार्टिकल के चारों तरफ बढ़ जाएगा। Thus an electrical double layer exists around each particle. तो हर एक पार्टिकल के चारों तरफ एक इलेक्ट्रिकल डबल लेयर के समान आपको संरचना देखने को मिलेगी। One layer is of adsorbed ions, whereas another layer known as diffuse layer is of ions having opposite charge as compared to dispersion medium. तो यहाँ पर आपका एक कोलॉइडल पार्टिकल होगा जो निगेटिवली चार्ज्ड है, मान लेते हैं कि वो निगेटिवली चार्ज्ड है, तो उसके चारों तरफ काउंटर आयंस पॉजिटिवली चार्ज्ड होंगे और उसके बाद एक और लेयर होगा जिसमें पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होंगे। तो यहाँ पे दो प्रकार के लेयर देखने को मिलेंगे, एक है प्राइमरी लेयर, स्टर्न लेयर जिसे कहते हैं, और दूसरा होगा सेकेंडरी लेयर जिसे गोय चॉपमैन लेयर भी कहते हैं। डायग्राम के थ्रू ये क्लियर हो जाएगा।
ये है diagram electrical double layer theory के अकॉर्डिंग। यहाँ पर बीच में आप देख सकते हैं ब्लू कलर का solid particle with negatively charge surface. तो ये कोलॉइडल पार्टिकल है जिसके सरफेस पर नेगेटिव चार्ज मौजूद है। उसके चारों तरफ स्टर्न लेयर या फिक्स लेयर या प्राइमरी लेयर पाया जा रहा है, जिसमें counter ions, negatively charge particles के चारों तरफ पॉजिटिवली चार्ज आयंस उसे घेर के बैठे हैं और ये फिक्स लेयर है, इसके पार्टिकल्स मूव नहीं करेंगे। उसके बाद सेकेंड लेयर है गॉय चैपमैन लेयर या डिफ्यूज लेयर या सेकेंडरी लेयर। इस लेयर में भी पॉजिटिवली चार्ज काउंटर आयंस पाए जाएँगे, लेकिन ये फिक्स नहीं होगा, ये मोशन कर सकते हैं, डिफ्यूजन शो कर सकते हैं। और उसके चारों तरफ है एक्सटर्नल लिक्विड, आपका डिस्पर्शन मीडियम। सॉलिड पार्टिकल जो कि चार्ज्ड होगा, उसके चारों तरफ काउंटर आयंस पाए जाएँगे। दो तरह के लेयर्स होंगे, स्टर्न लेयर जो कि फिक्स्ड होगा और गॉय चैपमैन लेयर जो कि डिफ्यूज्ड होगा। Silver iodide salts can be prepared by the reaction. Silver iodide salt बनाने के लिए हम ये रिएक्शन का यूज़ करते हैं। Silver nitrate plus sodium iodide, तो हमें मिलेगा silver iodide plus sodium nitrate. यहाँ पर बल्क में सिल्वर आयोडाइड के जो पार्टिकल्स हैं उनमें सिल्वर और आयोडाइड आयंस का ratio one is to one है, लेकिन अगर हम इस रेशियो को कम या ज़्यादा करते हैं तो क्या देखने को मिलेगा? यदि हम एक्सेस में सिल्वर नाइट्रेट का इस्तेमाल करते हैं तो हमें किस तरह के पार्टिकल्स मिलेंगे? ए जी आई, ए जी प्लस, यानी पॉजिटिवली चार्ज कोलॉइडल पार्टिकल्स मिलेंगे। तो यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हैं कि ए जी प्लस आयन की जो मात्रा है वो सरफेस पे, पार्टिकल के सरफेस पे आयोडाइड आयंस की कंपैरिजन में ज़्यादा है। More silver plus ions than iodide ions on the surface of particles. Counter ions surrounding them will be N O three minus. तो क्योंकि जो आपका पार्टिकल है वो पॉजिटिवली चार्ज हो गया है तो उसके चारों तरफ जो counter ions, negatively charge counter ions होंगे, कौन से हैं यहाँ पे? एन ओ थ्री माइनस हैं, वो उसे घेरेंगे। तो इस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। सिल्वर आयोडाइड के पार्टिकल्स हैं, उनके चारों तरफ ए जी प्लस पार्टिकल्स हैं, तो ये जो पार्टिकल है आपका पॉजिटिवली चार्ज हो गया है, तो उसके चारों तरफ negatively charge N O three minus particles देखने को मिलेंगे।
सेकेंड केस हम ले लेते हैं जहाँ पे एक्सेस ऑफ सोडियम आयोडाइड का यूज़ किया गया है। तो जो पार्टिकल्स होंगे वो किस फॉर्म में पाए जाएँगे? ए जी आई, आई माइनस, यानी कोलॉइडल पार्टिकल्स कैसे होंगे? Negatively charged. More iodide than silver plus ions in the surface of the particles. तो पार्टिकल के सरफेस पे यहाँ आयोडाइड आयंस की मात्रा बढ़ जाती है, तो पार्टिकल्स कैसे हो गए? निगेटिवली चार्ज्ड हो गए। Counter ions surrounding them will be Na plus. Negatively charge particles को चारों तरफ से कौन सराउंड करेगा? पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स। इस केस में है सोडियम। स्ट्रक्चर कैसा दिखेगा? ए जी आई, चारों तरफ एड्सॉर्ब्ड आयन कौन सा है? आयोडाइड आयन। फिर counter ions N A plus उन्हें घेर के रखेंगे। प्रॉपर्टी है electrophoresis. Colloidal solutions are electrically neutral. तो जो कोलॉइडल सोल्यूशन है वो उदासीन होते हैं, विद्युतीय, अ, उदासीन सॉल्यूशंस होते हैं colloidal solutions. But colloidal particles show movement under the influence of electric field when placed in a U tube. लेकिन जब कोलॉइडल सोल्यूशन को यू ट्यूब के अंदर रख दिया जाता है, यू शेप के ट्यूब के अंदर रख दिया जाता है, डायग्राम में आप देख सकते हैं यू शेप का ट्यूब, तो जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में, अ, मूवमेंट शो करते हैं। The direction of movement towards electrode depends on the charge of colloidal particles. और ये मूवमेंट किस पर डिपेंड करता है कि कोलॉइडल पार्टिकल्स का चार्ज कैसा है। The colloidal particles get neutralized upon reaching the electrode. तो मान लीजिए कोलॉइडल पार्टिकल नेगेटिवली चार्ज्ड हैं तो वो किधर मूव करेंगे? पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की ओर मूव करेंगे और वहाँ जाकर के वे उदासीन या न्यूट्रलाइज हो जाएँगे। Movement of negatively charged particles is called anaphoresis. तो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल का मूवमेंट एनाफोरेसिस कहलाता है और वहीं पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल का मूवमेंट कैटाफोरेसिस कहलाता है। अब कैटाफोरेसिस या एनाफोरेसिस या इलेक्ट्रोफोरेसिस के एप्लीकेशंस हम देख लेते हैं। To remove smoke from the exhaust gases of industrial chimneys. तो जो इंडस्ट्रीज़ में बड़ी-बड़ी चिमनियाँ यूज़ होती हैं वहाँ पर स्मोक से एग्जॉस्ट गैसेस को रिमूव करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। टू रिमूव सस्पेंडेड इम्प्यूरिटीज़, जो इम्प्यूरिटीज़ हैं उन्हें हटाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। To paint the metallic part of cars with pigment, car के मेटालिक हिस्सों को पिगमेंट से कलर करने के लिए भी इस प्रोसेस का यूज़ करते हैं। Electroplating of rubber on the metallic surface, तो मेटालिक सरफेस पे अगर रबर का इलेक्ट्रोप्लेटिंग करना है तो वो भी इसी मेथड से होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है electro osmosis. Molecules of dispersion medium are allowed to move under the influence of electric field.
हमने देखा कि कोलॉइडल पार्टिकल्स का मूवमेंट हुआ, डिस्पर्स्ड फेज का मूवमेंट हुआ। अब हम डिस्पर्शन मीडियम की बात करते हैं। तो यहाँ पे डिस्पर्शन मीडियम इलेक्ट्रोस्मोसिस के अंतर्गत डिस्पर्शन मीडियम के मॉलिक्यूल्स को इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रभाव में मूव करने दिया जाता है। ये आप डायग्राम देख सकते हैं जिसमें तीन चैम्बर्स हैं, एक एनोड चैम्बर है, बीच में कोलॉइडल सोल्यूशन है और दूसरा है, तीसरा है कैथोड चैम्बर। तो कोलॉइडल सोल्यूशन बीच में भर दिया गया है, उसके दोनों ओर है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, अर्ध पारगम्य झिल्ली। एक ओर है एनोड, एक ओर है कैथोड, दोनों तरफ से इलेक्ट्रिसिटी पास की जा रही है। तो अब क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन यूज़ किया गया है तो कोलॉइडल पार्टिकल्स जो कि चार्ज्ड हैं वो मूव नहीं कर सकते, क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को वो पार नहीं कर सकते। तो क्या होगा, देखने को क्या मिलेगा कि यहाँ पे डिस्पर्जन मीडियम मूव करेगा। तो डिस्पर्शन मीडियम जब मूव करेगा तो लेवल ऑफ वाटर दोनों ओर आप डायग्राम में देख सकते हैं, एनोड चैम्बर और कैथोड चैम्बर से लेवल ऑफ वाटर कनेक्टेड है। उस लेवल ऑफ वाटर में चेंज देखने को मिलेगा। एक ओर जो है वाटर का लेवल बढ़ जाएगा और वहीं दूसरी ओर वाटर का लेवल घट जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है isoelectric point. Colloidal particles contain charge. If electrolyte is added to this solution, then the charge of sol particles get destroyed by interaction with oppositely charged ions. क्योंकि कोलॉइडल पार्टिकल्स चार्ज्ड होते हैं और यदि उनमें इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया जाए, विद्युत अपघट्य डाल दिया जाए, तो इन कोलॉइडल पार्टिकल्स का चार्ज नष्ट हो जाता है अपने ऑपोजिटली चार्ज पार्टिकल के साथ इंटरेक्ट करके। The condition when sol particles get completely discharged is known as isoelectric point. तो वो कंडीशन जब सॉल पार्टिकल्स का पूरी तरह से उदासीनीकरण हो जाता है, पूरी तरह से वो डिस्चार्ज हो जाते हैं उनके पार्टिकल्स, तो उसे कहते हैं isoelectric point. pH at which positive charges is equal to negative charges. इसे डिफाइन इस तरीके से भी कर सकते हैं कि वो पीएच जिसमें पॉजिटिव चार्ज की मात्रा नेगेटिव चार्ज की मात्रा के बराबर हो। नेट चार्ज कैसा होगा? ज़ीरो होगा। It is a definite pH specific for each protein. सभी प्रोटीन का एक स्पेसिफिक आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता है। At this pH protein is least soluble and precipitated. तो इस पीएच पे प्रोटीन जो है बहुत ही कम घुलनशील होगा और वो प्रेसिपिटेट हो जाएगा। Thank you.